कक्षा आठ के है भूगोल हमारे संसाधन, ठीक है। तो उसमें से हमने आपको यहाँ तक मैंने बता दिया था कि संसाधन के प्रकार कितने होते हैं। तो संसाधन को मुख्यतः तीन प्रकार में बांटा गया है, एक प्राकृतिक संसाधन और एक मानव निर्मित संसाधन और एक मानव संसाधन। मतलब मानव ही कुछ संसाधन है और प्राकृतिक संसाधन में बांटा गया है, और मानव निर्मित जो कि मानव ने जो बनाया वो मानव निर्मित हुआ, तो मानव निर्मित संसाधन और प्राकृतिक संसाधन जो कि हमें प्रकृति से मिलते हैं वे प्राकृतिक संसाधन। मानव निर्मित संसाधन मतलब मानव ने खुद से प्राकृतिक संसाधन को ऐसे ढंग में बदला, जैसे कि मैं बात करूँ लोहा, तो लोहा तो हुआ प्राकृतिक संसाधन, लेकिन इसको मानव ने इस प्रकार से बदल कर ट्रेन बना दिया, बस बना दिए, मतलब लोहे से बने ना, तो वे मानव निर्मित संसाधन हुआ है, ठीक है। उसके बाद मानव ही खुद क्या है, एक संसाधन है। चलिए हम लोग पढ़ते हैं इसके बारे में, एक एक करके जानेंगे सब कुछ। देखिए सबसे पहले जो एक नंबर जो है हमारा क्या है, प्राकृतिक संसाधन। तो प्राकृतिक संसाधन के भी प्रकार है, ठीक है, प्राकृतिक संसाधन, ठीक है ना। तो देखिए हम लोग संसाधन के प्रकार पढ़ेंगे तो सबसे पहले कौन सा है, प्राकृतिक संसाधन, मानव निर्मित संसाधन और मानव संसाधन। हम लोग अभी प्राकृतिक संसाधन के बारे में हम लोग इधर पढ़ने वाले हैं, ठीक है। देखो इधर हम लोग पढ़ेंगे प्राकृतिक संसाधन के बारे में, ठीक है। देखिए तो यहाँ पर देखिए हम लोग यहाँ से शुरू करते हैं। संसाधन के प्रकार यहाँ पर एक चार्ट दिया गया है, आप लोग इसे अपने कॉपी में साफ सुथरा करके बनाएंगे, ठीक है। देखिए संसाधन के प्रकार, तो संसाधन मानव निर्मित हुआ, मानव निर्मित संसाधन, मानव निर्मित सॉरी प्राकृतिक संसाधन, मानव निर्मित संसाधन और मानव संसाधन, ठीक है। ये सब क्या है, संसाधन के प्रकार है। जैसे हम बात करें प्राकृतिक संसाधन में, तो प्राकृतिक संसाधन में कौन कौन से आते हैं, उत्पत्ति के आधार पर, विकास और उपयोग के आधार पर, उपयोग के उपयोग के आधार पर और फिर वितरण के आधार पर। देखिए सबसे पहले मैं बात करूं प्राकृतिक संसाधन में उत्पत्ति के आधार पर, मतलब यह प्राकृतिक संसाधन के इतने सारे यहाँ पर भाग हो रहे हैं, ठीक है। लेकिन मानव निर्मित का हम लोग अलग से पढ़ेंगे और मानव संसाधन के अलग से पढ़ेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पर तो प्राकृतिक संसाधन में उत्पत्ति के आधार पर देखें हम लोग तो अजैव संसाधन होते हैं और जैव संसाधन होते हैं। इसके बारे में मैं आपको मैं बताऊंगा, ठीक है। जैव संसाधन और जैव संसाधन के बारे में इधर मैं बताऊंगा, ठीक है ना। देखिए थोड़ा सा थोड़ा सा यहाँ पर मैं बताना चाहता हूँ कि जैव अजैव संसाधन क्या होते हैं, जो जो हमें प्रकृति से मिलते हैं, लेकिन आ, उसमें अजैव मतलब उसमें जीव नहीं है, ठीक है, अजैव है वो वाला, जीवित नहीं है, अजैव अजैव है। अजैव संसाधन तो आप लोग समझ चुके हैं, अभी हम लोग जिक्र करेंगे इधर, बहुत ही अच्छी तरह से पढ़ेंगे। विकास और उपयोग के आधार पर बात करें तो वास्तविक संसाधन होते हैं और संभव संसाधन होते हैं। उपयोग के आधार पर बात करें तो नवीनीकरणीय, अनवीनीकरणीय और चक्रीय संसाधन। बहुत ही अच्छा तरह से मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। बस आपको क्या करना है, इस वीडियो को पूरा देखना है और इस वीडियो को लाइक कर देना है और इस चैनल को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, इस वीडियो को भी शेयर करना है ताकि वे भी इस चैनल के साथ जुड़ सके, ठीक है। और चैनल को सभी को सब्सक्राइब कर लेना है, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर उसके बाद नीचे देखिए तो वितरण के आधार पर, तो वितरण के आधार पर सर्वव्यापक संसाधन होता है और स्थानीय संसाधन होता है। तो सबके बारे में हम लोग यहाँ पर अभी पढ़ने वाले हैं।
देखिए देखिए वैसे संसाधन जो प्रकृति से प्राप्त होते हैं, दिखाई दे रहा है, वैसे संसाधन जो प्रकृति से प्राप्त होते हैं और बिना अधिक संशोधन के उपयोग में लाए जाते हैं, प्राकृतिक संसाधन कहलाते हैं। तो यहाँ से यहाँ तक आप लोग क्या करना है, अंडरलाइन कर लेना है, क्योंकि इसके क्वेश्चन बनते हैं कि प्राकृतिक संसाधन किसे कहते हैं। तो प्राकृतिक संसाधन देखिए यहाँ पर मैंने अंडरलाइन इसे कर दिया ताकि आप लोग इसे अपने कॉपी में क्वेश्चन बना सकते हैं कि प्राकृतिक संसाधन किसे कहते हैं, वहाँ लिखेंगे प्राकृतिक संसाधन किसे कहते हैं और इसका उत्तर वहाँ पर लिखना है। हालांकि इसका भी क्वेश्चन आएगा, ठीक है, उसमें भी प्राकृतिक संसाधन के बारे में क्वेश्चन है कि प्राकृतिक संसाधन किसे कहते हैं और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, आपके एग्जाम में भी पूछ सकता है। तो यहाँ पर देखिए प्राकृतिक संसाधन किसे कहते हैं, वैसे संसाधन जो प्रकृति से प्राप्त होते हैं, प्रकृति से प्राप्त होते हैं, ठीक है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, और बिना अधिक शोधन के उपयोग में लाए जाते हैं। मतलब वे प्रकृति से प्राप्त होते हैं और बिना अधिक शोधन के, मतलब कि बिना अधिक शुद्ध किए हुए वे क्या होते हैं, हमें प्राप्त हो जाते हैं, ठीक है, लाए जाते हैं, उप, उप, उसका हम लोग उपयोग करते हैं। तो संसाधन जिसका उपयोग हो वही तो संसाधन हुआ, लेकिन ये प्रकृति से पाए जाते हैं और बिना अधिक शोधन किए इसे हम लोग उपयोग में लाते हैं, तो उसे हम लोग क्या करते हैं, प्राकृतिक संसाधन कहते हैं, ठीक है। जैसे देखिए नदियों और झीलों का जल, जैसे नदियों और झीलों का जल, मृदा, मृदा मतलब मिट्टी, ठीक है, नदियों और झीलों का जल आपको पता है। यहाँ पर थोड़ा सा मैं झील के बारे में जिक्र करना चाहता हूँ। देखिए झील जो है ना वो मानव निर्मित भी हो सकते हैं और प्राकृतिक झील भी हो सकते हैं। जैसे मानव निर्मित झील मतलब क्या होंगे, जैसे मैं आपको मैं समझा रहा हूँ, चलिए आपको मैं एक पेज में समझाता हूँ, ठीक है, आपको ज़्यादा अच्छा तरह से समझ में आएगा। चलिए देखिए, जैसे मैं बात करूँ यहाँ पर क्या झील के बारे में थोड़ा सा हम लोग थोड़ा सा यहाँ पर जिक्र करेंगे। देखिए झील, झील के बारे में, ठीक है। तो झील जो होते हैं वो मानव निर्मित भी हो सकते हैं और प्राकृतिक झील भी हो सकते हैं। जैसे मैं बात करूँ मानव निर्मित, जैसे कि कहीं पर कहीं पर यहाँ पर खेती होती है, ठीक है, यहाँ पर खेती होती है, इधर इधर चाष होते हैं, ठीक है ना, धान उन रोपे जाते हैं, मतलब किसी भी प्रकार की खेती हो सकता है। तो यहाँ पर क्या पानी की कमी है, पानी की कमी है ना, तो इसीलिए हम लोग क्या करेंगे, इधर हम लोग गड्ढा खोदेंगे, ठीक है, इधर हम लोग इतना बड़ा गड्ढा खोदेंगे, बहुत बहुत बड़ा, ठीक है ना, और इस गड्ढा गड ये बहुत बड़ा गड्ढा होगा, ठीक है ना, झील उसी को कहेंगे, नहीं तो तालाब बन जाएगा, छोटे छोटे गड्ढा करेंगे तो हम तालाब बन जाएगा। ये बहुत बड़ी बड़ी एरिया में गड्ढा खोदा जाता है, ठीक है, बहुत बड़ी एरिया में, और वहां पर क्या होता है कि जल एकत्रित होते हैं, वर्षा के जल एकत्रित होते हैं, तो वहां पर क्या बनते हैं, ये झील बन जाते हैं, बहुत बड़ी, ठीक है ना। जैसे कि यहाँ से तो तालाब तो इतना छोटा होता है, ठीक है ना, लेकिन ये झील बहुत बड़ा होता है। तो उसी में से क्या कहते हैं वे सिंचाई करने के लिए, जैसे कि यहाँ पर धान रोपेंगे तो उसी प्रकार से चास होगा इधर भी, तो यहाँ पर क्या होंगे, सिंचाई करने के लिए पानी की आवश्यकता होगी, तो उसी पानी को पूर्ति करने के लिए झील बनाया जाता है, मानव निर्मित झील बनाया जाता है, जो कि गड्ढे बहुत होते हैं और इसमें पानी पर्याप्त मात्रा में होता है।
झील का पानी कभी बहता नहीं है। बह गया कैसे? क्योंकि यहाँ पर तो गड्ढा किया हुआ है ना, इसलिए झील का पानी कभी भी बहता नहीं है। जैसे कि मैं बात करूँ नदी, तो नदी तो कितना दूर से आए हो गए, इधर से आए हैं फिर इधर जा रहे हैं, मतलब कि ये क्या हो रहा है, बह रहे हैं, ठीक है, ये क्या हो रहा है, बह रहे हैं। तो नदी बहता है लेकिन झील नहीं बहते हैं। आप लोग इस, इन, इन सब चीज़ों के बारे में जानेंगे, जान गए, ठीक है। उसके बाद देखिए, तो मानव निर्मित झील के बारे में जान लिए। और कुछ प्राकृतिक झील होते हैं, जैसे कि मैं बात करूं, जैसे कि देखिए ध्यान से देखिए आप लोग, जैसे कि ये मेरा एक पहाड़ है, ठीक है, और ये मेरा एक पहाड़ है, ठीक है ना। तो पहाड़ के बीच, बीचों बीच कुछ ऐसे करके रहेंगे ना, जैसे कि ये दोनों पहाड़ है, ठीक है, तो यहाँ पर कुछ ऐसे करके रहेंगे, मतलब कि इस जगह पर जो देखा जाए तो यहाँ पर ऐसे करके रहते हैं, ठीक है, गड्ढे रहते हैं यहाँ पर, गोल जैसा होगा, जैसे पहाड़ जैसे इधर गोल जैसा है ना, तो यहाँ पर भी गड्ढे क्या होंगे, गोल जैसा होंगे, ठीक है। तो मान लीजिए यहाँ पर बाढ़ आया, ठीक है, या फिर बर्फ पिघल गए इधर का, तो यहाँ पर क्या होंगे, पानी एकत्रित होने लगेंगे, ठीक है। तो इस जगह पर पानी एकत्रित हो जाते हैं, जिसके कारण यहाँ पर भी क्या बनाते हैं, एक झील बना देते हैं, ठीक है। बहुत बड़ा एरिया में होता है, बहुत बड़ा एरिया में, तो यहाँ पर भी क्या बना देते हैं, झील बना देते हैं। मतलब ये तो हुआ प्राकृतिक झील, ठीक है, और ये हुआ हमारा मानव निर्मित झील। तो झील के बारे में आपने सब कुछ सीख गया, ठीक है। चलिए अब हम लोग इधर से शुरू करते हैं। देखिए, नदियों और नदियों और झीलों का जल, ये सब क्या हुआ, प्राकृतिक संसाधन हुआ। मृदा प्राकृतिक संसाधन हुआ, खनिज प्राकृतिक संसाधन हुआ, वन और वायु के सभी प्राकृतिक संसाधन है, ठीक है। जो हमें प्रकृति से मिल रहा है वह क्या है, प्राकृतिक संसाधन है, और उसे हम लोग बिना बिना ज्यादा शुद्ध किए हुए, ठीक है, उसे हम लोग उसे हम लोग काम में ले लेते हैं, अपना उपयोग में लाते हैं, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, प्राकृतिक संसाधन कहते हैं। क्लियर है पूरा एकदम, ठीक। देखिए, इन सब संसाधनों में से बहुत से प्रकृति के संसाधन सीधे उपयोग में लाए जा सकते हैं। देखिए, कुछ जो प्राकृतिक प्राकृतिक संसाधन है वे हम लोग प्रकृति से लेंगे और हम लोग डायरेक्ट उसका यूज कर सकते हैं, ठीक। जैसे कि मैं वायु का बात करूं तो वायु क्या है, एक प्राकृतिक संसाधन है, ठीक है। तो उसे हम लोग प्रकृति से क्या कर रहे हैं, एकदम डायरेक्ट हम लोग अपने नाक के माध्यम से हम लोग शोषण कर रहे हैं, ठीक है। तो यानी कि प्राकृतिक संसाधन यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, सीधे सीधे हम लोग डायरेक्टली यूज कर रहे हैं, संसाधन सीधे उपयोग में लाए जा सकते हैं, ठीक है। कुछ संसाधन संसाधनों का अच्छी तरह उपयोग करने के लिए औजारों और प्रौद्योगिकी की आवश्यकता होती है। जैसे कुछ ऐसे संसाधन होते हैं जिसका हम लोग पूरा अच्छा तरह से यूज करना चाहते हैं, ठीक है, तो उसे क्या करते हैं, औजारों का उपयोग होता है। औजार मतलब औजार मतलब समझ रहे हैं ना, जैसे कि उसे जैसे कि निकालना, तो उसे हम लोग निकालेंगे कैसे, औजार औजार से निकालेंगे, हथियार से निकालेंगे, औजार से निकालेंगे। फिर जाकर के मैं बात करूं कि इसमें बहुत सारे मशीन रहते हैं, औजारों में आ जाते हैं, ठीक है। तो वे क्या करते हैं, मशीनों द्वारा उसे शुद्ध किया जाता है, फिर हम लोग उपयोग में लाते हैं। प्रौद्योगिकी की आवश्यकता होती है, तो प्रौद्योगिकी मतलब आपको मैंने बताया था, ठीक है। तो प्रौद्योगिकी का थोड़ा सा मैं अंग्रेजी मीनिंग यहाँ पर बता देना चाहता हूँ, क्योंकि आप लोग बहुत ही अच्छी तरह से सीख जाएंगे। देखिए, प्रौद्योगिकी मतलब क्या होता है, टेक्नोलॉजी। आप लोग टेक्नोलॉजी के बारे में बहुत ही अच्छी तरह से वाकिफ होंगे, ठीक है। टेक्नोलॉजी क्या है, तो यहाँ पर देखिए इसी प्रकार से यहाँ प्रौद्योगिकी का अंग्रेजी में क्या होता है, टेक्नोलॉजी। तो टेक्नोलॉजी के बारे में तो आप लोग जानते होंगे कि अभी टेक्नोलॉजी का युग है, अभी मतलब सभी कोई कुछ नया सोचकर कुछ नया करना चाहते हैं, है ना। जैसे प्रौद्योगिकी का यहाँ पर एक बहुत अच्छा सा डिफिनेशन दिया गया है, किसी कौशल को करने या वस्तु बनाने में नवीनतम ज्ञान का अनुप्रयोग प्रौद्योगिकी कहलाता है। किसी वस्तु को, नया चीज को बनाने के लिए हम लोग जो अपना जो दिमाग लगाते हैं, अपना जो बुद्धि लगाते हैं, ठीक है, और तो एक नया चीज बनता है, तो उसे हम लोग क्या करते हैं, प्रौद्योगिकी कहते हैं। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग ये सब जानना चाहिए प्रौद्योगिकी किसे कहते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। चलिए उसके बाद देखिए हम लोग पढ़ते हैं प्राकृतिक संसाधनों को उनके विकास एवं प्रयोग के स्तर पर, प्राकृतिक, देखिए यहाँ पर प्राकृतिक संसाधनों को उनके विकास एवं प्रयोग के स्तर, उद्गम, भंडार एवं वितरण के अनुसार विभिन्न समूहों में वर्गीकृत किया गया है। देखिए प्राकृतिक संसाधन जो है इसको हम लोग किसमें किसमें, देखिए किसमें किसमें, उद्गम, भंडार, वितरण, ठीक है, इसमें बहुत सारे समूहों में क्या किया गया है, वर्गीकृत किया गया है, ठीक है। उसके बाद देखिए के अनुसार विभिन्न समूहों में वर्गीकृत किया गया है, हो गया किसमें किसमें, उद्गम, भंडार एवं वितरण, ठीक है, इन सभी स्तरों में क्या किया गया है, इसे प्राकृतिक संसाधन को वर्गीकृत किया गया है, ठीक है। जैसे मैं क नंबर का बात करूं, विकास और उपयोग के आधार पर, ठीक है, यहां पर देखिए विकास और उपयोग के आधार पर इधर हमने देखा था ना, देखिए तो देखिए ये वाला पॉइंट है, ठीक है, पहले ये वाला मैं, पहले हम लोग ये वाला पढ़ेंगे फिर इसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। देखिए तो यहाँ पर क्या विकास और उपयोग के आधार पर, सबसे पहले यहाँ पर कौन नंबर में दिया गया है विकास और उपयोग के आधार पर। तो विकास और उपयोग के आधार पर क्या था हमारा वास्तविक संसाधन और संभव संसाधन, ठीक है, दिखाई दे रहा है तो धुंधला हो जाता है कभी कभी, ठीक है। देखिए तो यहाँ पर विकास और उपयोग के आधार पर क्या है, वास्तविक संसाधन और संभव संसाधन। तो वास्तविक संसाधन और संभव संसाधन के बारे में अभी यहाँ पर मैं बहुत ही अच्छी तरह से आपको मैं बताने वाला हूँ। तो वास्तविक संसाधन और संभव संसाधन के बारे में अब, अब हम लोग जानेंगे। इधर इधर आप लोग सीख चुके हैं, ठीक है। यदि वीडियो में आप लोग पूरा देख लिए वीडियो, ठीक है, उसके बाद आप लोग चाहते हैं कि जहां जहां मैंने जहां जहां मैंने अंडरलाइन किया है उसको आप लोग कॉपी में नोट डाउन करना चाहते हैं, अच्छा से एकदम सुंदर से एक कॉपी बनाना चाहते हैं, तो आप वीडियो को फिर से देखेंगे। पहले आप इस वीडियो को अच्छा तरह से देख लीजिए, ठीक है, उसके बाद आप वीडियो को फिर से देखेंगे। यही तो फायदा है यहाँ पर यूट्यूब में कि आप लोग वीडियो को बार बार देख सकते हैं, है ना, जितने बार देख सकते हैं। जैसे कि इसमें तो आप समझ ही जाएंगे, हंड्रेड परसेंट समझ जाएंगे, क्योंकि एक बार देखा नहीं समझ में आया, दो बार देखा नहीं समझ में आया, तीसरा बार देखो, बहुत बार देखो, जितना बार चाहे उतना बार देखो, ठीक है। तो यहाँ पर यही फायदा मिलता है आपको, बहुत ज़्यादा फायदा है। आप लोग मेरे चैनल से जुड़े रहें और सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। चलिए उसके बाद देखें यहाँ पर विकास और उपयोग के आधार पर देखें तो वास्तविक संसाधन होता है और संभव संसाधन होता है, ठीक है। अब हम लोग पहले सबसे पहले वास्तविक संसाधन के बारे में जानते हैं। तो वास्तविक संसाधन क्या होता है? वैसे संसाधन वास्तविक संसाधन होते हैं जिनकी मात्रा ज्ञात होती है और जिनका उपयोग वर्तमान समय में किया जा रहा है। देखिए ध्यान दीजिए यहाँ पर, वैसे संसाधन वास्तविक संसाधन वैसे संसाधन वास्तविक संसाधन होते हैं जिनकी मात्रा ज्ञात होती है, जिनकी मात्रा हमें ज्ञात है कि हमारे आ, हमारे भूमि में, ठीक है, हमारे पृथ्वी में कितने हैं, कितनी मात्रा में है वो चीज़। जैसे कि मैं बात करूँ, चलिए मैं अभी बात करता हूँ, ठीक है। देखिए यहाँ पर, और जिनका उपयोग वर्तमान समय में किया जा रहा है, जिनका उपयोग वर्तमान समय में किया जा रहा है, मतलब हमको पता है कि हमारे पृथ्वी में कितना है वो वाला संसाधन कितना है और उसका उपयोग हम लोग अभी कर रहे हैं। मन में जरूर आ गया होगा कि क्या हम बताना चाहते हैं, क्या होगा इसका एग्जाम्पल, ठीक है। पश्चिम एशिया में खनिज तेल कभी ना कभी तो खत्म हो ही जाएगा ये सब ना, तो जिनकी मात्रा ज्ञात है कि वे कितनी मात्रा में है, मतलब कभी ना कभी ये खत्म हो ही जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर वर्तमान समय में हम लोग उसका उपयोग कर रहे हैं। जैसे पश्चिमी एशिया में खनिज तेल, ठीक है, पेट्रोलियम, ठीक है, पेट्रोलियम से पेट्रोल निकलता है, डीजल निकलता है, मोबिल निकलता है, केरोसिन निकलता है, बहुत कुछ निकलता है, मोम निकलता है, ठीक है। तो इसी प्रकार से पेट्रोलियम मतलब समझ गए ना, मतलब एक काला कलर का पदार्थ होता है जो कि पृथ्वी से डायरेक्टली निकाला दिया निकाल दिया जाता है, ठीक है। गड्ढे खोदते हैं ड्रिल ड्रिल करके, कैसे विधि होता है, और उसमें से काला वाला जो पदार्थ जो होता है उसको वो निकालता है और उसको फैक्ट्री में भेज, उसको फैक्ट्री में नहीं, उसको मशीनों द्वारा उसे क्या कहते हैं शुद्ध किया जाता है, और फिर वे पेट्रोल, डीजल, मोबिल, तेल, केरोसिन सब में, मोम, इस सब में बदल जाता है, ठीक है। तो उसी प्रकार से यहाँ पर खनिज तेल का बात किया गया, मतलब डायरेक्ट पेट्रोलियम के बारे में यहाँ पर जिक्र किया गया है। महाराष्ट्र में दक्कन पठार की काली मिट्टी, जैसे महाराष्ट्र में दक्कन पठार जो है, दक्कन पठार, ठीक है, दक्कन पठार मतलब आपको मैं थोड़ा सा समझाना चाहता हूँ। जैसे कि जैसे कि मैं बात करूँ कहीं वहीं पर क्या होंगे, एक ज्वालामुखी का उद्गम हुआ होगा, ठीक है, ज्वालामुखी का उद्गम हुआ होगा। तो इस ज्वालामुखी का उद्गम होने से यहाँ पर बहुत सारे लावा क्या होंगे, निकले होंगे। तो लावा निकलने के बाद ये बहुत बड़ी एरिया में वे जो लावा जो है वे भूमि के ऊपरी परत में बैठ गए होंगे, ठीक है। तो वहां पर क्या बने होंगे, पठार बन गए, दक, दक्कन पठार उसी को कहते हैं, ठीक है। और वहां पर क्या है, काली मिट्टी है, काली मिट्टी देखिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ये आपके क्वेश्चन में इधर है, हमने देखा था कि महाराष्ट्र में दक्कन पठार में क्या है, तो काली मिट्टी, काली मिट्टी याद रखेंगे। और पश्चिमी एशिया में खनिज तेल, पश्चिमी एशिया से क्या निकाला जाता है, खनिज तेल निकाला जाता है। और महाराष्ट्र में दक्कन पठार की काली मिट्टी निकाला जाती है, महाराष्ट्र में दक्कन पठार उससे काली मिट्टी निकाली जाती है, हो गया। और झारखंड में कोयला, देखिए हम लोग झारखंड में रहते हैं और यहाँ पर क्या है, कोयले, कोयले का प्रचुर क्या बोले भंडार है, ठीक है। जैसे कि मैं बात करूं इधर बोकारो में बहुत ज़्यादा कोयला को, कोयला है, बहुत बोकारो में बहुत ज़्यादा कोयला कोयला है वहाँ पर, ठीक है। तो बॉक्साइट सभी वास्तविक संसाधन है। बॉक्साइट मतलब कि वे डायरेक्टली निकाले जाते हैं और उससे हम लोग शुद्ध करते हैं, ठीक है। जैसे मैं लोहा का बॉक्साइट का बात करूँ तो लोहा का क्या होता है, हेमाटाइट, मैग्नेटाइट होता है, सिडराइट होता है, लियोनाइट होता है। तो उसी प्रकार से मतलब कि इन सभी चीज़ों से वे हमें वे हमें शुद्ध रूप में मिलते हैं उसे। और फिर ये बॉक्साइट जो होता है ना वो डायरेक्टली निकाला जाता है। आप लोग इतना ध्यान रखेंगे, बॉक्साइट हमें क्या करते हैं, डायरेक्टली निकालते हैं। जैसे कि हम लोग जैसे कि हम लोग मिट्टी से मतलब गड्ढे खोद के नीचे जमीन के अंदर बॉक्साइट निकाला जाता है और उसी से हम लोग शुद्ध करके लोहा बनाते हैं, फिर एल्यूमिनियम बनता है, ठीक है। तो इसी प्रकार से सभी चीज़ों को अलग किया जाता है। तो बॉक्साइट हमें डायरेक्टली मिलते हैं, आप लोग ध्यान रखेंगे, बॉक्साइट हमें क्या मिलते हैं, पृथ्वी से डायरेक्टली मिलते हैं। क्लियर है। वास्तविक संसाधन है, वास्तविक संसाधन को फिर से एक बार जल्दी से पढ़ेंगे, वास्तविक संसाधन आपको समझ में आ जाएगा। वैसे संसाधन वास्तविक संसाधन होते हैं जिनकी मात्रा हमें ज्ञात है कि हमारे पृथ्वी के अंदर वो कितनी मात्रा में है और जिनका उपयोग हम लोग अभी कर रहे हैं। जैसे कि हमको पता है कि कोयला कितना है, ठीक है, और कोयला का यदि हम लोग डायरेक्टली पूरे हर समय यदि यूज करते रहे मतलब कि, तो भविष्य में आने वाले पीढ़ियों के लिए कोयला बचेगा ही नहीं, ठीक है। तो मतलब कि हमें पता है कि कितना कोयला है और उसका हम लोग अभी उपयोग कर रहे हैं, वो क्या वास्तविक संसाधन हो गए, ठीक है। यदि आप लोग इसका वास्तविक संसाधन का डिफिनेशन लिखना चाहते हैं तो इस पर लिखेंगे। वैसे संसाधन वास्तविक संसाधन होते हैं जिनकी मात्रा ज्ञात होती है, ठीक है, और जिनका उपयोग हम लोग वर्तमान में किया जा रहा है उसे हम लोग क्या कहते हैं, वास्तविक संसाधन कहते हैं। क्लियर, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए संभव संसाधन, ठीक है। तो विकास और उपयोग के आधार पर हमने वास्तविक संसाधन के बारे में भी पढ़ा, अब अब हम लोग संभव संसाधन के बारे में पढ़ेंगे। देखिए संभव संसाधन क्या होते हैं, वैसे संसाधन संभव संसाधन होते हैं जिनकी मात्रा ज्ञात नहीं है कि वो पृथ्वी के अंदर कितनी है, मतलब पृथ्वी में कितनी है, ठीक है। पृथ्वी के अंदर का बात करें हम ऊपरी के परत, ऊपरी का भी बात कर सकते हैं कि वैसे संसाधन संभव संसाधन होते हैं जिनकी मात्रा ज्ञात होती है कि वे संसाधन कितनी मात्रा में है और जिनका उपयोग हम लोग वर्तमान समय में नहीं कर रहे हैं, लेकिन हो सकता है हम लोग भविष्य में करें। ध्यान दीजिए संभव संसाधन क्या है, वास्तविक संसाधन तो हमें पता है कि पृथ्वी में हमारे कितने हैं और उसका हम लोग उपयोग कर रहे हैं, कितनी मात्रा में है और हम लोग अभी उसका उपयोग कर रहे हैं, लेकिन संभव संसाधन में ये नहीं पता है कि वे कितनी मात्रा में है, ठीक है, और उसका उपयोग हम लोग अभी नहीं कर रहे हैं, मतलब वर्तमान समय में हम लोग उसका उपयोग नहीं कर रहे हैं, लेकिन उसका उपयोग हम लोग भविष्य में कर सकते हैं। बस संभव संसाधन समझ में आया। थोड़ा सा भी दिक्कत हो वीडियो को थोड़ा सा पीछे कीजिए, फिर से देखिए, ठीक है, थोड़ा सा पीछे के संवय संसाधन से, फिर वहां से देखिए तो आपको समझ में आएगा। वैसे संसाधन संवय संसाधन होते हैं जिनकी मात्रा ज्ञात नहीं है और जिनका उपयोग वर्तमान समय में नहीं किया जा रहा है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, संवय संसाधन। चलिए अंडरलाइन कर देते हैं, आप लोग इसे सुंदर से अपने कॉपी में लिखेंगे संवय संसाधन, हाइफन देंगे और वहां पर यह वाला डिफिनेशन लिख देना है। हो गया। वैसे संसाधन संवय संसाधन होते हैं जिनकी मात्रा ज्ञात नहीं है और जिसका उपयोग वर्तमान समय में नहीं किया जा रहा है, ठीक है, जिसकी मात्रा हमें ज्ञात नहीं है और वर्तमान समय में जिसका उपयोग हम लोग नहीं कर रहे हैं, संवय संसाधन कहलाते हैं। क्लियर। उसके बाद देखिए, लेकिन भविष्य में क्या जा सकता है, लेकिन भविष्य में क्या जा सकता है, यहां तक लिखेंगे इसका डिफिनेशन, ठीक है। तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, संवय संसाधन कहते हैं, भविष्य में किया जा सकता है। वर्तमान में प्रौद्योगिकी का स्तर संभव संसाधन, प्रौद्योगिकी मतलब टेक्नोलॉजी, ठीक है, प्रौद्योगिकी का वर्तमान में प्रौद्योगिकी का स्तर संभवतः इन संसाधनों को आसानी से प्रयोग में, प्रयोग के लिए, प्रयोग करने के लिए पर्याप्त रूप से उन्नत नहीं है। मतलब अभी हमारे पास इतना प्रौद्योगिकी नहीं है, इतना टेक्नोलॉजी नहीं है कि इसका हम लोग अभी उपयोग कर सके, लेकिन भविष्य में ऐसा टेक्नोलॉजी आ जाएगा कि ताकि हम लोग इसका, इस संभव संसाधन का भी हम लोग उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। इन संसाधनों को आसानी से प्रयोग में लिया, प्रयोग करने के लिए पर्याप्त रूप से उन्नत अभी नहीं है, अभी हमारे पास उतना टेक्नोलॉजी नहीं है कि हम उन संसाधनों का अभी उपयोग कर सकें, ठीक है। तो वे क्या हुए, संभव संसाधन हुए, लेकिन भविष्य में इतना टेक्नोलॉजी आ जाएगा जिसके कारण हम लोग क्या कर सकेंगे, उसे उपयोग में ला सकते हैं। जैसे कि बात करते हैं लद्दाख, लद्दाख में पाए जाने वाला यूरेनियम, ठीक है, यूरेनियम का अभी हम लोग उपयोग नहीं कर रहे हैं, ठीक है। केरल के तटीय रेत, केरल के तटीय रेत में पाए जाने वाला देखिए मोनाजाइट, ठीक है, ध्यान से देखिए, लद्दाख में पाने जा, पाया जाने वाला यूरेनियम, लद्दाख में क्या पाया जाता है, यूरेनियम, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद रखेंगे। लद्दाख में क्या पाए जाते हैं, यूरेनियम, ठीक है, और केरल के तटीय रेत में मोनाजाइट, आप लोग इतना याद रखेंगे, इसका प्रश्न बनते हैं, ठीक है। लद्दाख में पाया जाने वाला यूरेनियम और एवं केरल के तटीय रेत में पाया जाने वाला मोनाजाइट, ठीक है। लद्दाख में क्या पाया जाता है, यूरेनियम, और केरल में, केरल के तटीय रेत में मोनाजाइट पाया जाता है, लेकिन उसका अभी उपयोग नहीं है, अभी उसका प्रौद्योगिकी नहीं है, मतलब टेक्नोलॉजी नहीं है, अभी उसका उपयोग हम लोग नहीं कर रहे हैं, लेकिन भविष्य में आने वाले समय में इसका उपयोग हम लोग करेंगे, ठीक है। देखिए ध्यान दीजिए, उसके बाद समय संसाधन समझ गए। उसके बाद देखिए 200 वर्ष, ठीक है, चलिए इधर है हम लोग 200 वर्ष, इधर भी हम लोग ये वाला पढ़ेंगे, ठीक है। देखिए 200 वर्ष, चलिए यहाँ से 200 वर्ष पूर्व तीव्र गति वाला पवने एक संभव संसाधन थी, मतलब 200 साल का 200 साल पहले का बात करें, ठीक है, 200 साल पहले जो वायु जो थे ना, तीव्र गति से जो जो वायु जो चलते हैं, मतलब समुद्र के किनारे हम लोग देखें तो हिलोर जब मारते हैं समुद्र, तो क्या करते हैं उसमें से बहुत तेज गति से वायु निकलते हैं, बहुत तेज गति से, तो उसका वायु का संभव संसाधन था, तभी हम लोग वायु का उसका उपयोग नहीं कर सक रहे थे, तो वे क्या थे, तभी संभव संसाधन थे, लेकिन अभी तो उसका हम लोग उपयोग कर रहे हैं ना, पवन चक्की लगा रहे हैं जिसके कारण बिजली उत्पादन हो रहा है, विद्युत बन रहा है, ठीक है। देखिए किंतु आज वे वास्तविक संसाधन है, ध्यान दीजिए, मतलब पहले जो संभव संसाधन था वो अभी वास्तविक संसाधन है, ठीक है, समझ में आ रहा है। जैसे कभी ना कभी आप लोग ये चीज थोड़ा सा सोचिए कि पहले भी तो कोयला होंगे, ठीक है, जैसे मान लीजिए पहले भी तो कोयला होंगे, ऐसे समझिए पहले भी तो कोयला होंगे, लेकिन लोग नहीं जानते थे कि कोयला का उपयोग किस कैसे करें हम लोग। तो उसके बाद टेक्नोलॉजी आया, फिर लोगों ने जाना कि इसे जलाने से उष्मा निकलती है और इससे हम लोग फैक्ट्री में यूज कर सकते हैं। तब उसके बाद ये क्या हुआ, प्रौद्योगिकी हुआ, तो जिसके कारण से कोयला का भी उपयोग होने लगा। मतलब कोयला भी कभी ना कभी देखा जाए तो वो एक संभव संसाधन थी, लेकिन वे अभी वास्तविक संसाधन है क्योंकि उसका उपयोग हम लोग कर रहे हैं। तो उसी प्रकार से तीव्र गति वाली जो पवनें जो है वे पहले संभव संसाधन थी, लेकिन अभी हम लोग उसका उपयोग कर रहे हैं, जिसके कारण से वे क्या बन गए, वास्तविक संसाधन बन गए, ठीक है। ध्यान दीजिए, उसके बाद कुछ अन्य संभव संसाधन का पता लगाइए, जैसे कि उत्पत्ति के आधार पर अजैव संसाधन और जैव संसाधन। उसके पहले यहाँ पर कुछ दो गो पॉइंट था, इसको भी हम लोग क्यों छोड़ रहे हैं, इसको भी पढ़ लेते हैं, ठीक है। देखिए ये यहाँ पर देखिए कोयला खदान के, कोयला खदान है ये वाला, ठीक है। उसके बाद देखिए ये वाला क्या है, पन बिजली यंत्र, ठीक है। मतलब पानी से जो बिजली जो बनते हैं, पानी में टरबाइन होता है, ठीक है। वो टरबाइन मतलब चलिए मैं आपको यहाँ पर फिगर के रूप में समझाता हूँ। जैसे देखिए ये हमारा इधर से आ, हमारा झील झरना, हमारे से इधर से झरना हमारा बह रहा है, ठीक है। ध्यान दीजिए, झरना से हम लोग लिए हैं, ठीक है। तो हमारा झरना भरा, आप लोग पानी को भी ले सकते हैं कि ऐसे करके हमारे जो नदी आती है, नदी से यहाँ पर पानी गिरते हैं, ठीक है। तो पानी गिरता है तो यहाँ पर एक क्या करते हैं, टरबाइन लगा दिया था, टरबाइन, ठीक है। टरबाइन मतलब मोटर जैसा होता है, ये क्या करते हैं, घूमते हैं, ठीक है ना। टरबाइन रहता है और ये क्या करते हैं, घूमते हैं, पूरा जोर कर पूरा जोर जोर से घूमते हैं, ठीक है। मतलब पानी के कारण ये घूम रहे हैं, ठीक है ना, पानी के बहाव के कारण टुक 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 पूरा घूम रहे हैं, ठीक है। तो घूमने के कारण क्या होता है कि बिजली उत्पादन होता है, ठीक है। तो इसी प्रकार से, और यहाँ पर जैसे कि हमारा झरना है और यहाँ पर भी हम लोग टरबाइन लगा देंगे, तो यहाँ से टरबाइन लगा दिए, ठीक है, टरबाइन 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 लगा दिए, ठीक है। तो यहाँ पर टरबाइन जब लगा देंगे तो ये क्या होंगे, घूमेंगे, जिसके कारण से यहाँ पर लगा होता है, ठीक है, मोटर लगा होता है, जिसके कारण से वे यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदल देता है, ठीक है। आप लोग इतना अभी पढ़ेंगे आगे, मैंने इतना समझा दिया, आप लोग तो इतना समझ गए होंगे, ठीक है। देखिए तो यहाँ पर इतना समझ में कि उसके बाद देखिए क्रियाकलाप देखिए, चिन्ह करे जिनका वाणिज्य मूल्य नहीं है, जिनका वाणिज्य मूल्य नहीं है मतलब उसे उसका कोई दाम ही नहीं है, वो क्या है, वाणिज्य मूल्य जिसका नहीं है, ठीक है। देखिए वो हमको क्या करना है, टिक करना है, ये तो आप लोग अपने से करेंगे, सोचेंगे। कृषि भूमि वाणिज्य मूल्य है, थोड़ा सा मैं बता देना चाहता हूँ। कृषि भूमि जहां पर हम लोग कृषि करते हैं, खेती करते हैं, घर बनाते हैं, तो वो क्या है, घर नहीं, कृषि भूमि में घर कैसे, तो कृषि भूमि में जहां पर हम लोग फसल उगाते हैं, ठीक है, कृषि करते हैं, खेती करते हैं, तो कृषि भूमि क्या है, वाणिज्य मूल्य है? जी हाँ, उसका वाणिज्य मूल्य है, ठीक है। तो जिसका वाणिज्य मूल्य नहीं है उसे का आपको पता लगाना है, ठीक है, और खोजना है। देखिए उसके बाद देखिए लोकगीत, आपको सोचना है लोकगीत क्या है, दादी माँ की कहानी, ठीक है, दादी माँ की कहानी का क्या वाणिज्य मूल्य है अभी। देखिए पापा मम्मी का प्यार, ठीक है, आपको मैं यहाँ पर थोड़ा सा ये वाला पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हमको लग रहा है, ये जानना चाहिए आपको। पापा मम्मी का प्यार क्या इसका वाणिज्य मूल्य है? देखिए हाँ, एक तरह से देखें तो ना, क्या एक तरह से क्या इसको देखें तो वाणिज्य मूल्य है ही नहीं, लेकिन ये क्या है, वाणिज्य मूल्य नहीं है, लेकिन ये क्या है, इसका वाणिज्य मूल्य एक तरफ से देखा जाए तो नहीं है, लेकिन ये देखिए पापा मम्मी का प्यार जो है वो उसे हम लोग वाणिज्य मूल्य के रूप में नहीं देख सकते हैं, ठीक है, वे वाणिज्य मूल्य के रूप में हम लोग नहीं देख सकते हैं, ठीक है। आ, पापा मम्मी का प्यार सभी को मिलते हैं, तो उसी प्रकार से यहाँ क्या है, आ, इसको हम लोग, आप लोग इसे सोचिए, ठीक है, आप लोग अपने से सोचिए कि क्या यह वाणिज्य मूल्य हो सकता है कि नहीं हो सकता है, ठीक है। उसके बाद आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ठीक है ना। देखिए चिन्ह करें जिनका वाणिज्य मूल्य नहीं है, जिन जिसका वाणिज्य मूल्य नहीं है उसको आपको क्या करना है, टिक लगाना है, ठीक है ना। आप लोग अपने से सोचिएगा, ठीक है। देखिए कोयला, सोना और चिकित्सा ज्ञान, ठीक है, चिकित्सा ज्ञान क्या वाणिज्य मूल्य है, बुद्धि वाणिज्य मूल्य है, आप लोग सोचिए बुद्धि वाणिज्य मूल्य है, आप लोग कुछ अपने से सोचिए और अपने कॉपी में लिखिए और साफ सुथरा करके बनाइए, ठीक है, बस इतना।
उसको देखिए, जानने योग्य बातें में कुछ देखिए, संसाधन का भंडार उपयोग के लिए उपलब्ध संसाधन की मात्रा को उसका भंडार कहते हैं, ठीक है। देखिए संसाधन का भंडार उपयोग, ठीक है, भंडार उपयोग, संसाधन का भंडार उपयोग के लिए उपलब्ध संसाधन की मात्रा को उसका भंडार कहते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर संसाधन का भंडार उपयोग, संसाधन का जो हम लोग भंडार उपयोग करते हैं के लिए उपलब्ध संसाधन जो है, संसाधन की मात्रा हम लोग उसे क्या कहते हैं, उसका भंडार कहते हैं हम लोग, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर क्लियर है। चलिए अब हम लोग यहाँ पर आने वाले हैं कि उत्पत्ति के आधार पर पढ़ने वाले हैं। उत्पत्ति के आधार पर अजैव संसाधन और जैव संसाधन। उसके बाद देखिए यहाँ पर हमने ये वाला हमने क पढ़ा, ठीक है। अब हम लोग ये वाला ख पढ़ेंगे, थोड़ा सा यहाँ पर उल्टा दिया गया, ठीक है। तो ये हमने पढ़ा वास्तव विकास और उपयोग के आधार पर, ठीक है, वास्तविक संसाधन, समय संसाधन आपको समझ में आ गया। उत्पत्ति के आधार पर पढ़ेंगे हम लोग अजैव संसाधन और जैव संसाधन। चलिए यहाँ पर देखें, उत्पत्ति के आधार पर क्या होते हैं, अजैव संसाधन होते हैं और जैव संसाधन होते हैं। अजैव संसाधन, अजैव संसाधन जैसे कि निर्मित, जैसे कि अजैव संसाधन निर्मित, जैसे कि मैं बात करूं मृदा, चट्टान, हवा, जल आदि। बल्कि जैव संसाधन क्या होते हैं, पौधे होते हैं, जंतु होते हैं और मानव होते हैं, ठीक है। अजैव संसाधन में क्या हुआ, जिसका जान नहीं है, जैसे कि मैं बात करूं मिट्टी का, मृदा, चट्टान, हवा और जल, ठीक है, ये क्या है, अजैव संसाधन है। और जैव संसाधन का बात करें जैसे कि पौधे हुआ, ठीक है, ये जैव प्राणी हुआ, ठीक है, इसका जान है, जंतु हुआ, मानव हुआ, ये सब क्या है, जैव संसाधन है। जैव संसाधन, अजैव संसाधन आपने समझ लिया, ठीक है। उसके बाद देखिए ग नंबर क्या, उपयोग के आधार पर नवीनीकरणीय संसाधन, अनवीनीकरण संसाधन और चक्रीय संसाधन, ठीक है। अब हम लोग क्या पढ़ेंगे, नवीनीकरण संसाधन, अनवीनीकरण संसाधन और चक्रीय संसाधन, उपयोग के आधार पर। तो यहाँ पर देखिए ये वाला हमारे क्या है, ग नंबर है, ठीक। तो ग नंबर क्या है, उपयोग के आधार पर नवीनीकरणीय संसाधन, अनवीनीकरणीय संसाधन और चक्रीय संसाधन, इसके बारे में भी आपको मैं बताता हूं, ठीक है। देखिए नवीनीकरण संसाधन के बारे में देखिए, नवीनीकरण संसाधन वैसे संसाधन नवीनीकरण संसाधन कहलाते हैं जिनका शीघ्रता से नवीनीकरण हो जाता है, ठीक है, जिसका शीघ्रता से नवीनीकरण हो जाता है अर्थात उनका दोबारा उपयोग किया जाता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, नवीनीकरण संसाधन कहते हैं। देखिए ध्यान दीजिए, वैसे संसाधन नवीनीकरण संसाधन कहलाते हैं, ध्यान दीजिए, वैसे संसाधन नवीनीकरण संसाधन कहलाते हैं जिनका शीघ्रता से नवीनीकरण हो जाता है अर्थात उनका दोबारा उपयोग किया जाता है, मतलब उसका हम लोग दोबारा उपयोग कर सकते हैं, वे क्या है, नवीनीकरण संसाधन है। इसमें से जैसे कि कुछ सौर एवं पवन ऊर्जा आते हैं, सौर एवं पवन ऊर्जा आते हैं, असीमित है, ये देखिए असीमित है, मतलब इसका कितनों भी उपयोग करें हम लोग बार बार इसका उपयोग कर सकते हैं। नवीनीकरण संसाधन, अब आपके, अब आप लोग समझ चुके हैं नवीनीकरण संसाधन किसे कहते हैं, मतलब उसका उपयोग हम लोग कर रहे हैं, कभी उसका हम लोग बार बार उपयोग कर सकते हैं, वो खत्म होने वाला नहीं है। जैसे कि मैं बात करूँ सौर ऊर्जा, ठीक है, तो सौर ऊर्जा खत्म तो नहीं हो गया, उसको जितना उपयोग करो जितना उपयोग करो, लेकिन हम लोग कोयला जितना उपयोग करेंगे तो वो तो खत्म होते जाएगा, लेकिन जो सौर ऊर्जा जो है वे खत्म नहीं होगा। उसके बाद पवन ऊर्जा का बात करें, पवन एवं सौर ऊर्जा, ठीक है, सौर ऊर्जा आप लोग समझ रहे हैं ना, जैसे कि सूर्य से जो धूप प्राप्त होती है, धूप से सोलर, सोलर पैनल, सोलर से पैनल से बैटरी चार्ज होता है, फिर वहां से बल्ब जलते हैं। तो यहाँ पर क्या है, सौर एवं पवन ऊर्जा का हम लोग जितना उपयोग करें, पवन ऊर्जा देखिए यह सब क्या है, पवन ऊर्जा। यह पवन, पवन को क्या तेज गति से जो वायु आता है ना, जिसके कारण से यह घूमता है, जिसके कारण से बिजली उत्पादन होता है, ठीक है, यह घूमने लगता है, ठीक है, और जिसके कारण से बिजली उत्पादन होता है। तो इतना समझ गए, ये सब क्या है, असीमित है, मतलब इसका जितना भी उपयोग करें खत्म होने वाला नहीं है। और, और उन पर मानवीय क्रियाओं का प्रभाव नहीं होता, मतलब मानवीय क्रियाओं का प्रभाव नहीं होता, कितना भी उपयोग करे भाई उसका खत्म होने वाला ही नहीं है। तो नवीनीकरण संसाधन के जैसे एग्जाम में आया कि नवीनीकरण संसाधन किसे कहते हैं, तो यहाँ से आप लोग लिख सकते हैं। वैसे संसाधन नवीनीकरण संसाधन कहलाते हैं जिनका शीघ्रता से नवीनीकरण हो जाता है, ठीक है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, नवीनीकरण संसाधन। नवीनीकरणीय मतलब क्या होते हैं, उसका हम लोग बार बार उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए, जल, मृदा और वन नवीनीकरण संसाधनों का लापरवाही से किया गया उपयोग उनके भंडारण को प्रभावित किया जा सकता है। देखिए, जल, मृदा और वन जैसे नवीनीकरण संसाधन का लापरवाही से उपयोग, मतलब इसका उपयोग हम लोग बार बार कर सकते थे, जल का, मृदा का और वन का, लेकिन इसका लापरवाही से जो उपयोग जो किया जा रहा है ना, मतलब बिना सोचे समझे इसका जो बार बार जो उपयोग जो किया जा रहा है, तो जिसके कारण से वे क्या हो गया, देखिए किया गया उपयोग उसके भंडारण को प्रभावित कर रहे हैं, मतलब वे सीमित दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, लेकिन सीमित नहीं है, जल बहुत मात्रा में, ठीक है, लेकिन पेयजल जो है वो सीमित है, आप लोग इतना ध्यान रखेंगे, इसलिए पेयजल की बर्बादी नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद देखिए, जल, मृदा और वन जैसे नवीनीकरण संसाधन का लापरवाही से किया गया उपयोग उनके भंडारण को प्रभावित करता है। जल असीमित नवीनीकरणीय संसाधन प्रतीत होते हैं, मतलब जल इतना जो है ना लगता है कि कभी खत्म ही नहीं होगा, लेकिन यहाँ पर देखिए फिर भी जल की कमी, फिर भी जल की कमी और प्राकृतिक जल स्रोतों का सूखना आज विश्व के बहुत से भागों में एक बड़ी समस्या बना है। ध्यान दीजिए, मतलब ऐसा तो लगता है जल का हम लोग बार बार उपयोग कर सकते हैं, लेकिन फिर भी कहीं पर जो है ना जल की कमी और प्राकृतिक जल स्रोतों का सूखना, जल की कमी और प्राकृतिक जल स्रोतों का सूखना आज विश्व के बहुत से भागों में एक बड़ी समस्या बनी है। तो ये क्या है, नवीनीकरण संसाधन हमने पढ़ा, ठीक है। देखिए यहाँ पर क्रियाकलाप को ये पवन चक्की के बारे में पढ़ लिया, ठीक है। उसके बाद देखिए, क्या आप मानव निर्मित छह संसाधनों के नाम बता सकते हैं जो मानव ने जो बनाया? मानव निर्मित मतलब प्राकृतिक संसाधन ही था पहले और उसे मानव ने बना दिया। जैसे कि मैं बात करूं लोहा था पहले, तो लोहा से चल रहा है, गाड़ी बन रहा है ना, तो उसी प्रकार से आप लोग मानव निर्मित संसाधन के बारे में एकदम कॉपी में दस पंद्रह को लिखेंगे, ठीक है। देखिए समझ में आया, ध्यान दीजिए, एक क्वेश्चन बन गया, आप लोग उसका आंसर लिखेंगे, ठीक। उसके बाद देखिए, उसके बाद देखिए अनवीनीकरण संसाधन के बारे में पढ़ेंगे, नवीनीकरण संसाधन के बारे में पढ़ रहे हैं, अब अनवीनीकरण संसाधन के बारे में पढ़ेंगे। तो वैसे संसाधन अनवीनीकरण संसाधन होते हैं जिनके जि, जिनके भंडार सीमित है, जिनके भंडार क्या है, सीमित है, वे क्या है, अनवीनीकरण संसाधन है। एक बार समाप्त होने के बाद उनके नवीनीकरण होने में लाखों वर्ष लग जाता है। जैसे कि मैं बात करूं कोयला, ठीक है, कोयला एकदम बेस्ट एग्जाम्पल है हमारे झारखंड के लिए, ठीक है ना। देखिए कोयला का हम लोग यदि इतना उपयोग कर ले तो वे क्या होंगे, खत्म हो जाएंगे। तो वे क्या है, अनवीनीकरण संसाधन है। अनवीनीकरण संसाधन वे कभी ना कभी खत्म हो जाएंगे, लेकिन नवीनीकरण संसाधन में कभी खत्म नहीं होगा, सौर एवं पवन ऊर्जा, ठीक है।
अन नवीनीकरण संसाधन समझ लिए ना, जो कभी खत्म नहीं होगा, सौर एवं पवन ऊर्जा। उसके बाद अनवीनीकरण संसाधन मतलब वे कभी ना कभी खत्म हो जाएंगे, ठीक है, जिसका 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 जो भंडार जो है ना वो सीमित है, एक बार समाप्त होने के बाद उनके नवीनीकरण होने में लाखों वर्ष लग जाएंगे। जैसे कि कोयला, कोयला तो आपको पता है कैसे बने, जो पेड़ पौधा जो दब गए थे, ठीक है ना, जिसके कारण से क्या बने, कोयला बने, तो वो लाखों वर्ष लगा, वो प्रोसेस को होने में, कोयला बनने में लाखों वर्ष लगा है। तो उसी प्रकार से यदि हम लोग इसका मतलब कि इसका उपयोग कर रहे हैं तो वे खत्म हो जाएंगे एक समय तो, और वे फिर बनने में तो लाखों वर्ष लगेंगे, ठीक है ना। यह अवधि मानव जीवन की अवधि से बहुत अधिक है। मानव जीवन का अवधि ही कितना है, अस्सी नब्बे एक सौ, ठीक है, इतना ही, तो मतलब एक सौ होता है, ठीक है। मानव जीवन की अवधि कितना होता है, एक सौ साल होते हैं, लेकिन इसका जो बनने में एक लाख साल, दो लाख साल, तीन लाख साल, करोड़ों साल भी लग सकते हैं, ठीक है, लाखों साल, हजारों साल लग सकते हैं, समझ रहे हैं। तो देखिए जैसे कि पेट्रोलियम का बात करें, कोयला और प्राकृतिक गैस इसके उदाहरण है। एक बार मैं इसको पूरा पढ़ता हूं, आपको पूरा चित्र समझ आएगा, समझ में आएगा। वैसे संसाधन अनवीनीकरण संसाधन कहलाते हैं जिनके भंडार सीमित है, एक बार समाप्त होने के बाद उनके नवीनीकरण होने में लाखों वर्ष लग सकते हैं। यह अवधि मानव जीवन की अवधि से बहुत अधिक है। जैसे कि मैं बात करूं पेट्रोलियम, कोयला और प्राकृतिक गैस जैसे कुछ उदाहरण। अनवीनीकरण संसाधन में क्या आएंगे, पेट्रोलियम के बारे में मैंने पहले में जिक्र कर चुका था। कोयला, प्राकृतिक गैस, ठीक है, प्राकृतिक गैस, गैस जो निकलती है प्राकृतिक प्रकृति से, प्राकृतिक गैस, ये भी कभी कभी ना कभी खत्म हो जाएंगे, इसके उदाहरण है, ठीक है। उसके बाद हम लोग चक्रीय संसाधन के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है ना। देखिए चक्रीय संसाधन क्या होते हैं, कुछ संसाधन ऐसे होते हैं जिनका उपयोग बार बार किया जाता है, चक्रीय संसाधन कहलाता है। जैसे कि जल, जल का हम लोग बार बार उपयोग कर रहे हैं, वे क्या है, चक्रीय संसाधन है, ठीक है। जैसे कि मैं बात करूं वही वाला जल, जैसे कि इधर से जैसे टरबाइन घूम रहा है, ठीक है, नदी से, नदी से पानी बह रहा है, तो आप लोग इस प्रकार से समझिए, जैसे कि वही वाला जल का हम लोग बार बार उपयोग करते हैं, जैसे कि जल का उपयोग किए, जैसे आप लोग ये वाला समझिए, जैसे कि जैसे कि हमने जल से कपड़ा धोया, ठीक है, तो कपड़ा को फिर हमने सुखाया, तो कपड़ा से क्या बना, वाष्प बना, ठीक है। अब वे वाष्प वाष्प बन करके क्या बना, बादल बना, बादल से फिर क्या हुआ, वर्षा हुआ, फिर से जल बन गया, फिर से हम लोग कपड़ा धोएंगे, फिर सूखेगा, फिर जल बनेगा। प्रोसेस क्या हो रहा है, चक्र चलते रहा है, उसी को हम लोग कहते हैं चक्रीय संसाधन। तो कुछ ऐसे संसाधन होते हैं जिनका उपयोग बार बार किया जाता है, उसी का उसी जल का हम लोग उपयोग कर रहे हैं, है ना, चक्रीय संसाधन कहलाते हैं। क्लियर है। जैसे कि इसमें देखिए, अब हम लोग पढ़ेंगे घ नंबर, इतना पढ़ लिए, ठीक है। उपयोग के आधार पर हमने पढ़ा नवीनीकरण संसाधन, अनवीनीकरण संसाधन और चक्रीय संसाधन पढ़ लिए। अब हम लोग देखिए घ नंबर पढ़ेंगे वितरण के आधार पर। चलिए घ नंबर क्या है, ये वाला हमारा लास्ट है, वितरण के आधार पर। तो वितरण के आधार पर क्या है, सर्वव्यापक संसाधन और स्थान स्थानिक संसाधन, ठीक है, सर्वव्यापक संसाधन और स्थानीय संसाधन के बारे में पढ़ेंगे। तो वितरण के आधार पर क्या होता है, सर्वव्यापक संसाधन और स्थानीय संसाधन, ठीक है। चलिए इसके बारे में हम लोग पढ़ते हैं।
देखिए सबसे पहले सर्वव्यापक संसाधन देखिए, जो संसाधन जो संसाधन सभी जगह पर पाए जाते हैं, जैसे कि वायु जिसमें हम सांस लेते हैं, सर्वव्यापक संसाधन है। मतलब वैसे संसाधन जो सभी जगह पर है, जैसे कि मैं बात करूं पृथ्वी के हम लोग किसी भी कोने पर चला जाए वहां पर वायु है, मतलब सभी जगह पर वायु है, तो वे क्या है, सर्वव्यापी संसाधन है। समझ रहे हैं मेरे बातों को? तो एग्जाम में आ सकता है कि सर्वव्यापी संसाधन किसे कहते हैं, आप लोग अपने से भी क्वेश्चन बनाइए, सर्वव्यापी संसाधन किसे कहते हैं, ये क्वेश्चन बन गया, उसका उत्तर ये वाला लिखिए। जो संसाधन सभी जगह पाए जाते हैं, जैसे कि वायु जिसमें हम सांस लेते हैं, वह क्या है, सर्वव्यापक संसाधन है। समझ गए? उसके बाद सर्वव्यापक समझ गया। उसके बाद देखिए दो नंबर, वैसे संसाधन जो निश्चित स्थानों पर ही पाए जाते हैं स्थानिक संसाधन कहलाते हैं। वैसे संसाधन जो निश्चित स्थानों, जैसे कि मैं झारखंड में बात करूं, झारखंड में कोयला बहुत ज्यादा है, ठीक है, अयस्क बहुत ज्यादा है, लोहा, अयस्क, तांबा, ठीक है, तो ये पृथ्वी के सभी जगह पर नहीं है, कहीं कहीं है, कहीं कहीं है, तो वे क्या है, स्थानिक संसाधन है। स्थानिक संसाधन वे हैं, ठीक है, जो कि पृथ्वी के कहीं कहीं पर है। और वे सर्वव्यापी संसाधन की बात करें तो पृथ्वी के सभी जगह पर है, जैसे कि वायु की बात करें सबसे बेस्ट एग्जाम्पल, तो पृथ्वी के सभी जगह पर है। जो संसाधन सभी जगह पाए जाते हैं, जैसे वायु जिसमें हम सांस लेते हैं, सर्वव्यापक संसाधन है। और वैसे संसाधन जो निश्चित स्थानों पर ही पाए जाते हैं, वैसे संसाधन जो निश्चित स्थानों पर ही पाए जाते हैं वे क्या स्थानीय संसाधन है। जैसे कि मैं बात करूँ लोहा, अयस्क और तांबा, ठीक है। चलिए उसके बाद देखें, पृथ्वी पर प्राकृतिक संसाधनों के वितरण में विभिन्नता पाई जाती है। यह विभिन्नता भूभाग, जलवायु और ऊंचाई जैसे अनेक भौतिक कारकों पर निर्भर करती है। ठीक है, पृथ्वी पर प्राकृतिक संसाधन, पृथ्वी पर प्राकृतिक संसाधन के वितरण में विभिन्नता पाई जाती है। मतलब जैसे कि कहीं कहीं पर पहाड़ है और कहीं पर पहाड़ है, ठीक है, कहीं पर ऊंचा जगह है, तो वहां पर कुछ अलग संसाधन हो सकते हैं कि मिलेंगे हमें, ठीक है, मतलब कुछ अलग चीज मिलेंगे वहां पर। और जैसे कि कहीं पर पहाड़ी इलाका नहीं है, कहीं नीचे इलाका है, तो वहां पर अलग चीज मिलेंगे, ठीक है, इतना आप लोग समझ रहे हैं। तो पृथ्वी पर प्राकृतिक संसाधनों के वितरण में विभिन्नता पाई जाती है। यह विभिन्नता भूभाग, जलवायु और ऊंचाई और अनेक भौतिक भौतिक कारकों पर निर्भर करता है, ठीक है। उसके बाद देखिए, जैसे कि मानव निर्मित संसाधन सड़क हुआ, ठीक है, मानव निर्मित संसाधन रेलगाड़ी हुआ, इतना आपको क्लियर है। उसके बाद देखिए, उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे मानव निर्मित संसाधन, ठीक है। मानव निर्मित संसाधन मतलब ये वाला हम लोग अब पढ़ने वाले हैं, ये वाला, ठीक है, मानव निर्मित संसाधन बहुत ज्यादा आसान से मैं आपको समझाता हूँ। देखिए मानव निर्मित संसाधन क्या है, देखिए जब प्राकृतिक पदार्थों का वास्तविक रूप बदल दिया जाता है, जब प्राकृतिक पदार्थों का प्राकृतिक पदार्थों का वास्तविक रूप, मैंने आपको पहले भी इसके बारे में जिक्र किया हुआ था, ठीक है ना, किए थे। देखिए तो जब प्राकृतिक पदार्थों का जब प्राकृतिक पदार्थों का वास्तविक रूप बदल दिया जाता है, प्राकृतिक पदार्थों का वास्तविक रूप बदल दिया जाता है तथा उसका प्रयोग अन्य वस्तुओं को बनाने में किया जाता है, तो नई वस्तुएं मानव निर्मित संसाधन कहलाती है। ध्यान दीजिए, चलिए यहां से ये वाला पॉइंट है। देखिए जब प्रकृति में जो प्रकृति में जो पाए जाते हैं, ठीक है, प्राकृतिक रूप से, जैसे कि मैं बात करूँ लोहा, बार बार मैंने लोहा के बारे में जिक्र किया है, तो लोहा से अभी क्या बन गया, रेलगाड़ी बन गया है, ठीक है। जैसे मैं बात करूँ पत्थर, तो पत्थर से क्या बन गया, सड़क बन गए। तो मतलब पत्थर क्या है, एक प्राकृतिक संसाधन है, लेकिन सड़क क्या है, एक प्राकृतिक संसाधन नहीं है, मानव निर्मित संसाधन है। तो आखिर ये मानव निर्मित संसाधन बना कैसे? तो प्रकृति के जो संसाधन है उसको हम लोग यूज करके मानव निर्मित संसाधन बनाए, ठीक है। देखिए यहाँ पर मानव निर्मित संसाधन क्या हुआ है, जब प्राकृतिक पदार्थों का वास्तविक रूप बदल दिया जाता है तथा उसका उपयोग अन्य वस्तुओं को बनाने में किया जाता है तो नई, तो नई वस्तुएं निर्मित होती है, उसे हम लोग मानव निर्मित संसाधन कहते हैं। क्लियर है, यहाँ तक आपके पॉइंट बन गया, ठीक है। देखिए मानव निर्मित संसाधन में नई वस्तुओं को बनाने के लिए प्रौद्योगिकी का प्रयोग किया जाता है। देखिए ध्यान दीजिए, प्रौद्योगिकी मतलब टेक्नोलॉजी, ठीक है, टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जाता है प्राकृतिक संसाधन को हम लोग मानव निर्मित संसाधन में बदलने के लिए, ठीक है। हम लोग बनाने के लिए प्राकृतिक संसाधन का यूज करके कुछ नया चीज बनाने के लिए, तो नया चीज बनाने के लिए क्या आवश्यकता होगी, प्रौद्योगिकी, ठीक है, नवीनतम ज्ञान की आवश्यकता होगी, टेक्नोलॉजी का ज्ञान होगी, तो उसे प्रौद्योगिकी की आवश्यकता पड़ती है मानव निर्मित संसाधन को बनाने के लिए। उसके बाद देखिए लौह अयस्क एक प्राकृतिक संसाधन, लौह अयस्क क्या है, एक प्राकृतिक संसाधन है, इससे लोहा का निष्कर्षण कर मशीन बनाए जाते हैं। लौह अयस्क जैसे कि हेमाटाइट, हेमाटाइट, मैग्नेटाइट, सीडोराइट, लियोनाइट, ये सब क्या होता है, उसके ऑक्साइड होते हैं, ठीक है, अयस्क होते हैं, समझ में आया, ऑक्साइड होते हैं। देखिए लौह अयस्क एक प्राकृतिक संसाधन है, इससे लोहा का निष्कर्षण, अयस्क, अयस्क का नाम मैंने बताया, लोहा का अयस्क जैसे कि, ठीक है, तो उससे क्या किया, लोहा निकाला जाएगा, लोहा निष्कर्षण किया जाएगा तथा उससे मशीन, औजार, वाहन आदि बनाए जाते हैं, ये मानव निर्मित संसाधन है, ठीक है। मानव जैसे कि लोहा हुआ अयस्क के रूप में, ठीक है, प्रकृति में पाया जाता है, उससे हम लोग मशीन बनाए, औजार बनाए, वाहन बनाए, तो इन सब जो बनाए तो ये क्या है, मानव निर्मित संसाधन है। इसके अलावा प्रौद्योगिकी भी एक मानव निर्मित संसाधन है। प्रौद्योगिकी मानव टेक्नोलॉजी क्या है, मानव निर्मित संसाधन है, कि मानव नहीं तो सोचा ना तो ये भी मानव निर्मित संसाधन हुए, जैसे कि मानव का छोटा सा ज्ञान कुछ नया चीज बनाने के लिए तात्पर्य रहता है, तो ये क्या मानव निर्मित संसाधन हो गया, ठीक है। उसके बाद देखिए जहाँ पर जानने योग्य कुछ बातें उसको भी हम लोग जान लेते हैं। मानव संसाधन का अर्थ व्यक्तियों की व्यक्तियों की संख्या के साथ साथ उनकी मानसिक एवं शारीरिक क्षमता है। मूलतः मनुष्य की योग्यता ही किसी भी भौतिक पदार्थों को मूल्यवान बनाने में सहायता करती है। मतलब मानव का उपयोग, जैसे कि मानव किसी चीज का उपयोग कर रहा है, जैसे कि मैं बात करूं अभी लोहा का यदि कोई उपयोग ही नहीं रहता तो ये मानव के लिए संसाधन नहीं होता, समझ रहे हैं ना। तो जिसका उपयोग है वही क्या है, मानव निर्मित मतलब जिसका उपयोग है वही क्या है, संसाधन है, ठीक है। तो ये आप लोग अभी अभी अपने से पढ़ेंगे और समझेंगे और ज़्यादा अच्छे तरह से समझ गए। इतना तो मैंने बता दिया, पूरा क्लियर कर दिया। उसके बाद देखिए मानव निर्मित संसाधन, मानव संसाधन के बारे में पढ़ेंगे, मतलब मानव ही क्या है, खुद एक संसाधन है, ये वाला ना मानव संसाधन, ठीक है। चलिए अब हम लोग देखिए मानव संसाधन के बारे में पढ़ते हैं, क्लियर है। देखिए मानव संसाधन, मानव स्वयं में एक संसाधन है। मानव क्या है, स्वयं में एक संसाधन है। मानव को संसाधन उसकी संख्या, शारीरिक एवं मानसिक, शारीरिक एवं मानसिक शक्ति बनाती है। मानव को संसाधन कौन बनाते हैं, मतलब मानव का भी उपयोग तो कौन बनाते हैं, उसकी शारीरिक शक्ति। जैसे कि मैं, हम भी कुछ कार्य करते हैं, हम भी मतलब कि जैसे कि मैं बात करूं, मैं कोयला लाता हूं, ठीक है, मैं गाड़ी चलाता हूं, ठीक है, तो मतलब हम लोग भी कुछ काम कर रहे हैं। मानव स्वयं एक संसाधन है। मानव क्या एक स्वयं संसाधन है? मानव को संसाधन उसकी उसकी संख्या, मतलब मानव की संख्या शारीरिक एवं मानसिक, ध्यान दीजिएगा, शारीरिक एवं मानसिक शक्ति बनाता है। मानव को संसाधन कौन बनाता है? उसकी शारीरिक एवं मानसिक शक्ति बनाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए, शारीरिक एवं मानसिक शक्ति का विकास शिक्षा तकनीकी, शिक्षा तकनीक, स्वस्थ एवं कौशल की सहायता से होती है। किसकी सहायता से होती है? शिक्षा की सहायता से। शिक्षा नहीं रही तो मानव संसाधन नहीं होगा। मानव के मतलब ये तकनीक, देखिए, शारीरिक एवं मानसिक शक्ति ही नहीं होगा, ठीक है। जैसे शिक्षा नहीं रहे तो शारीरिक एवं मानसिक मानसिक बुद्धि नहीं होगा। तकनीक स्वास्थ्य एवं कौशल की सहायता से होता है। इसकी सहायता से ही मनुष्य नई वस्तुओं का निर्माण करने के लायक बनता है। मतलब इसकी सहायता से ही मनुष्य क्या करता है, नई वस्तुओं का निर्माण करने का लायक बनते हैं। देश के युवकों में कौशल विकास हेतु प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, जिसके तहत क्या किया जाता है, देखिए ध्यान से देखिए, देश के युवाओं में कौशल विकास, मतलब उसके देश के जो युवा है उनको कौशल विकास करने के लिए प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, ठीक है ना, वर्ष दो हज़ार सोलह सोलह में चलाई गई, चलाई जा रही है, ठीक है। मतलब प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना कब से चलाई जा रही है? 2016 से चलाई जा रही है, ठीक है, जिसके कारण युवाओं को ज्ञान दिया था, कौशल ज्ञान दिया था, ठीक है, प्रौद्योगिकी का, टेक्नोलॉजी का ज्ञान होता है, जिसके कारण वे और नई चीजों का निर्माण कर सकते हैं। तो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना कब चलाई गई थी? 2016 ईस्वी को, ठीक है। कब चलाई गई थी? 2016 को, याद रखेंगे। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना कब चलाई गई थी? 2016 को, ठीक है, तब से चलाई जा रही है। उसके बाद देखिए, ठीक है, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना कब से चलाई जा रही है? तो 2016 से चलाई जा रही है। उसके बाद देखिए, उसके बाद हम लोग यहाँ तक तो हमने पढ़ लिया, ये वाला हमने जो, ये वाला जो चार्ट था ये हमने पूरा आपको मैंने पढ़ा दिया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एक छोटा सा पॉइंट है, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पर संसाधन संरक्षण, मतलब हम लोग संसाधन का यदि हम लोग ये ये वाला पॉइंट ना मेरे हिसाब से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए है। देखिए तो संसाधन संरक्षण मतलब संसाधन कभी ना कभी खत, खत्म हो ही जाएंगे, जैसे प्राकृतिक संसाधन जो है कभी ना कभी खत्म हो जाएंगे, तो उसका हम लोग उसका हम लोग लापरवाही से उपयोग नहीं करें, ठीक है। जैसे कि पेयजल है, ठीक है, पेयजल वैसे तो प्रचुर मात्रा में भी है, लेकिन हम लोग भी उसका उपयोग उतना ही करेंगे जितना हमको जरूरत है, ठीक है, नहीं तो खत्म हो जाएंगे पेयजल, ठीक है। पीने का पानी बहुत ही कम मात्रा में है। जैसे कि मैं बात करूं एक, एक बाल्टी, तो एक बाल्टी समुद्र का पानी है, उसमें से एक चम्मच पानी मैं निकालूं वही मेरा पीने का पानी है, इतना कम पीने का पानी है, ठीक है, ध्यान दीजिए। तो संसाधन संरक्षण, हमारे जीवन में बढ़ती हुई आवश्यकता के कारण संसाधनों का दोहन व्यापक स्तर पर हो रहा है। दोहन मतलब यहाँ इसका यूज, ठीक है, उसका उपयोग व्यापक स्तर में हो रहा है, चूंकि हमारी संख्या बढ़ रही है, हमारी जनसंख्या बढ़ रही है और हम लोग भी बढ़ते जा रहे हैं। हमारे जीवन में बढ़, बढ़ती हुई आवश्यकता और हमारे जीवन में इतनी आवश्यकता बढ़ रही है कि हम लोग संसाधन, जो प्राकृतिक संसाधन, उसका हम लोग पूरा खतरनाक रूप से, भयंकर रूप से हम लोग उसका उपयोग कर रहे हैं, ठीक है। देखिए उसके बाद प्राकृतिक संसाधन जैसे कि कोयला, पेट्रोलियम अधिक उपयोग के कारण समाप्त हो सकता है। देखिए प्राकृतिक संसाधन के मैं बात करूँ, पेट्रोलियम, पेट्रोल डीजल जो निकलते हैं ऐसे मोबिल, केरोसिन, ठीक है, तो ये क्या होंगे, कभी ना कभी खत्म हो जाएंगे।
समाप्त हो सकते हैं, ठीक है। प्राकृतिक संसाधन कोयला, पेट्रोलियम अधिक उपयोग के कारण यदि हम लोग इसका उपयोग लापरवाही से करते रहें तो कभी ना कभी ये खत्म हो जाएंगे। अतः संसाधनों का संरक्षण आवश्यक है। संसाधन इसीलिए हमें क्या करना चाहिए, उसका संरक्षण करना चाहिए, उसका बचाव करना चाहिए, ठीक है। समझदारी पूर्वक उसका उपयोग और उन्हें नवी-, नवीनीकरण, नवीनीकरण के लिए समय देना, ठीक है, संसाधन संरक्षण कहलाता है। संसाधन संरक्षण किसे कहते हैं? समझदारी पूर्वक, देखिए समझदारी पूर्वक उसका उपयोग करना और उन्हें नवीनीकरण के लिए समय देना संसाधन संरक्षण कहलाता है। यह हमारा संसाधन संरक्षण किसे कहते हैं, ये है, ठीक है। आप लोग ध्यान दीजिएगा। संरक्षण का यह अर्थ नहीं है कि आवश्यकता के रहने पर भी उनका उपयोग न, उनका उपयोग देखिए न कर बचाया जाए। देखिए तो यहाँ पर संरक्षण का यह मतलब नहीं है कि हम लोग सिर्फ उसका बचाव ही कर रहे हैं, उसका उपयोग ही नहीं कर रहे हैं। ध्यान दीजिएगा, ये वाला पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। संरक्षण का अर्थ यह नहीं है कि आवश्यकता के रहने पर भी, जैसे कि हमें उस चीज की आवश्यकता है और हम नहीं निकालेंगे तो ये क्या है, ये एक संरक्षण नहीं है। मतलब हम लोग उसका उपयोग करेंगे, साथ ही साथ उसे हम लोग बचाएंगे भी, अपने भविष्य के लिए बचाएंगे, ठीक है। देखिए अपने भविष्य में आने वाले पीढ़ियों के लिए बचाएंगे। तो संरक्षण का यह अर्थ नहीं है कि आवश्यकता के रहने पर भी उनका उपयोग न कर बचाया जाए, सिर्फ उसका उपयोग ही नहीं करे, सिर्फ बचाए, तो यह हमारा संरक्षण नहीं है। संसाधनों का उपयोग करने की आवश्यकता और भविष्य के लिए उनके संरक्षण, संरक्षण में संतुलन बनाए रखना सतत पोषणीय विकास कहलाता है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके यहाँ पर क्वेश्चन बनेंगे। सतत पोषणीय विकास किसे कहते हैं, ध्यान दीजिए। संसाधनों का, यहाँ से, ठीक है, संसाधनों का उपयोग करने की आवश्यकता, संसाधनों का उपयोग करने की आवश्यकता और भविष्य के लिए उनके संरक्षण में संतुलन बनाए रखना सतत पोषणीय विकास कहलाता है। सतत पोषणीय विकास किसे कहते हैं? उपयोग की आवश्यकता और भविष्य के लिए उनके संरक्षण का संतुलन बनाए रखना, मतलब उसे हम लोग उपयोग भी करेंगे और भविष्य के लिए बचाए भी रखेंगे, तो इसे क्या है, सतत पोषणीय विकास कहते हैं, ठीक है। संसाधनों के संरक्षण के अनेक तरीके हैं, संसाधन के संरक्षण के बहुत सारे तरीके होते हैं। प्रत्येक व्यक्ति उपयोग को कम करने, प्रत्येक व्यक्ति यदि उपयोग को कम कर दे और वस्तुओं के पुनः चक्रण, मतलब उसका बार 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 उसका उपयोग किया जा सकता है, फिर से उसका पुनः उपयोग किया जा सकता है, ठीक है। प्रत्येक व्यक्ति उपयोग को कम करके वस्तुओं के पुनः चक्रण और पुनः उपयोग के द्वारा संरक्षण में अपना योगदान दे सकते हैं। संरक्षण में अपना योगदान कैसे दे सकते हैं? मतलब वे उन चीजों का कम उपयोग करें और फिर से दोबारा उसका उपयोग करें, तो जिस प्रकार से उसी चीज का दोबारा यदि वो उपयोग करेंगे तो संरक्षण संरक्षण में वे अपना योगदान दे सकते हैं, ठीक है। सबको अपना योगदान देना चाहिए, ठीक है ना। आप लोग भी योगदान अपना देंगे संरक्षण को, संसाधन को संरक्षण करने में, ठीक है। पानी की ज़्यादा खपत नहीं करेंगे और किसी चीज़ जो है उसका हम लोग बार बार उपयोग करने का कोशिश करेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोग संसाधन संरक्षण में अपना योगदान दे सकते हैं। चलिए उसके बाद हम लोग पढ़ते हैं। देखिए हम्म देखिए यहाँ पर, देखिए हमारे पृथ्वी और इस पर, हमारे पृथ्वी और इस पर निवास करने वाले लोगों का भविष्य पेड़ पौधे और परितंत्र की सुरक्षा और संरक्षण से जुड़ा हुआ है, ठीक है। ध्यान दीजिए, हमारी पृथ्वी और इस पर निवास करने वाले लोगों का जो भविष्य है वह पौधे और परितंत्र की सुरक्षा और परितंत्र की सुरक्षा और संरक्षण से जुड़ा हुआ है। किसे किसे जुड़ा हुआ है? पौधे और परितंत्र की सुरक्षा और संरक्षण से जुड़ा हुआ है। हमारे पृथ्वी और इन पर जो निवास करने वाले लोगों का जो भविष्य जो है किस पर जुड़ा हुआ है? पेड़ पौधे और परितंत्र की सुरक्षा, ठीक है ना, परितंत्र की सुरक्षा, समझ रहे हैं, और संरक्षण से जुड़ा हुआ है। अब हमें यह सुनिश्चित करना हमारा कर्तव्य हो जाता है कि देखिए, अब हमें यह सुनिश्चित करना हमारा कर्तव्य हो जाता है कि देखिए ध्यान दीजिए, सभी नवीनीकरणीय संसाधनों का उपयोग सतत पोषणीय है, ठीक है। पृथ्वी पर जीवन की विविधता संरक्षित की जाए, प्राकृतिक पर्यावरणीय तंत्र की हानि को कम कर, कम करके किया जाए, ठीक है। ये सब हमारे इसके पॉइंट है, ठीक है ना, आप लोग इसे जानेंगे कि कर्तव्य क्या क्या है, ठीक है, ये हमारा था। उसके बाद देखिए, संसाधनों का सही ढंग से उपयोग ताकि वर्तमान पीढ़ी अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति को कर सके, लेकिन भावी पीढ़ियों की आवश्यकताएं भी पूरी हो सके। मतलब अभी जो पीढ़ी है उसका भी हम लोग उसमें भी उसका उपयोग हो और भविष्य में आने वाले का भी उपयोग हो, ठीक है, इस तरह से उपयोग करें। सतत विकास की, देखिए यहाँ पर से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सतत विकास की अवधारणा मूल रूप से उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी में पृथ्वी सम्मेलन में आया। सतत पोषणीय जो विकास का अवधारणा कब आया? पृथ्वी सम्मेलन में आया। कब? उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी में, ठीक है। उसके बाद देखिए, सतत पोषणीय विकास के कुछ सिद्धांत जिस पर ध्यान देने की आवश्यकता होती है कि मानव जीवन की गुणवत्ता को बढ़ाना, पृथ्वी की जैव विविधता का संरक्षण करना, उसके बाद क्या है, प्राकृतिक संसाधनों का सदुपयोग, सांस्कृतिक विविधता का संरक्षण, संसाधनों का पुनः उपयोग, पर्यावरण के प्रति व्यक्तिगत व्यवहार और अभाव में परिवर्तन, समुदाय को अपने पर्यावरण की देखभाल करने का योग्य बनाना। तो ये हम लोग इसका यहाँ से हमने इसका जो पूरा जो कहानी जो है इसका मतलब पूरा चैप्टर जो है मैंने आपको खत्म कर दिया, ठीक है। आपको मैंने सभी में सब कुछ मैं पढ़ा दिया, ठीक है। भाग टू में, भाग टू तक यह वीडियो भाग टू है जिसमें मैंने आपको सभी कुछ बता दिया। संसाधन अध्याय एक आपका खत्म हो चुका है, ठीक है। अब आप लोग क्या करेंगे, इसके प्रश्नों को बनाएंगे, ठीक ना। इसके प्रश्न जो है इनको बनाएंगे, इसके लिए एक अलग वीडियो आएगा जिसमें मैंने मैं आपको इन सभी प्रश्नों का मैं हल आपको मैं दूंगा। तो ये था हमारा, यहाँ तक हमने पढ़ लिया, ठीक है। इसके प्रश्नों को आप लोग अपने से भी बनाने का कोशिश करेंगे, ठीक है ना। चलिए तब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और एक चीज़, अभी तक यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वे भी पढ़ सके, ठीक है। मैं बहुत अच्छा तरह से, मैं बहुत अच्छी तरीका से मैं आप लोगों को पढ़ाता हूँ, आप लोगों को भी समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।